वॉइस वगैरह चेक कर लीजिए, वॉइस क्लियर पहुंच पा रही है एक बार देखिए। हाँ, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को, जय हिंद, सभी को वंदे मातरम। चलिए यहाँ पर देखते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं। यहाँ पर पहला नंबर देखिए आपसे पूछा गया है। चलिए सभी लोग यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पहले नंबर का जवाब दीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर देखिए पहला नंबर आपसे पूछा गया है, विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर है। चलिए यहाँ पर देखिए कमेंट करना है, विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर इनमें से कौन सा है, आपको जवाब देना है। राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा। चलिए यहाँ पर देखिए कमेंट करना है। हाँ, क्वेश्चन नंबर देखिए पहले नंबर का जवाब आ गया है, है ना। यहाँ पर कह रहे हैं परम, परम नहीं है, आईबीएम 370 है, याद रखिएगा। विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर की जब बात होगी आईबीएम 370 आपका है, विकल्प नंबर जाएगा डी नंबर के साथ। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए बताना है, प्रमुख आभूषण बाजार उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है। यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, प्रमुख आभूषण जो बाजार है उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है, तो यहाँ पर आपका जवाब होगा क्वेश्चन नंबर सेकंड का मेरठ, है ना, मेरठ यहाँ पे राइट आंसर आपका है। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए पूछा गया निम्नलिखित में से किसने 1878 के वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को निरस्त किया था। बताइए किसके शासनकाल में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को निरस्त किया गया था 1878 का। और यहाँ पर देखिए जवाब हमारे बीच आ गया है। चलिए यहाँ पर देखिए सभी लोग कमेंट करिए, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा। नियमित जनगणना किसके शासनकाल में चालू हुई थी, इतना हमने आपको हिंट दे दिया है, उन्हीं के टाइम पे लॉर्ड रिपन, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। अगला प्रश्न बताइए, इनमें से किस देश की तटरेखा सबसे अधिक है। यहां पर देखिए आपको बताना है इनमें से किस देश की तटरेखा सबसे अधिक है। यहां पर कमेंट करिए, राइट आंसर आपका यहां पर क्या होगा। 4 नंबर कह रहे हैं सी नंबर होगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया, कनाडा यहाँ पर क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। अगला प्रश्न बताइए, ग्रीन हाउस गैस की प्रमुख गैस इनमें से कौन सी है। ग्रीन हाउस गैस की अगर हम बात करेंगे इनमें से प्रमुख गैस कौन सी है, ऑप्शन आपके दिए गए हैं कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, जलवाष्प, नाइट्रस ऑक्साइड। बताइए यहाँ पर कमेंट क्या होगा। कह रहे हैं CO2 होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, CO2 आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। चलिए अगला प्रश्न बताइए, आर्थिक विकास का प्राचल निम्नलिखित में से कौन सा है। यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा। पहला विकल्प लिखा हुआ है प्रति व्यक्ति मौद्रिक आय, राष्ट्रीय आय, प्रति व्यक्ति ग्रामीण आय, जनसंख्या। तो यहाँ पर जो आपका जवाब होगा विकल्प नंबर यहाँ पे आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा, प्रति व्यक्ति मौद्रिक आय। क्वेश्चन नंबर 6 नंबर का आपका ए नंबर होगा।
अगला प्रश्न बताइए, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के कार्यान्वयन के लिए राज्यों की रैंकिंग में शीर्ष राज्य कौन सा है? यहाँ पर देखिए आपको बताना है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के कार्यान्वयन के लिए राज्यों की रैंकिंग में शीर्ष राज्य कौन सा है? तो यहाँ पर शीर्ष राज्य की बात करेंगे तो आपका उड़ीसा है, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा काशी यात्रा योजना की शुरुआत की गई है? चलिए यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? पूछा गया है आपसे, हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा काशी यात्रा योजना की शुरुआत की गई है? हाँ, यहाँ पर देखिए बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, कह रहे हैं कर्नाटक सरकार ने, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी नंबर होगा, बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न बताइए, हाल ही में चर्चा में रही पुस्तक द माउंटेन इज कॉलिंग ने अंतर्राष्ट्रीय पैनोरमा गोल्डन अवार्ड जीता है, ये किसकी पुस्तक है? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर आपके यहाँ पर क्या होगा? हाँ, क्वेश्चन नंबर देखिए नौ नंबर का जवाब आ गया है, कह रहे हैं केवी रघुपति, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए नंबर जिनका भी जवाब आ रहा है बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न बताइए, गांधार कला किन दो कलाओं का संयोजन है? जो गांधार कला है किन दो कलाओं का संयोजन है? तो आपका यहाँ पर जवाब क्या होगा, कमेंट करिए दस नंबर का। और दस नंबर कह रहे हैं बी नंबर होगा, हिंदू और हिंद, हाँ ना, हिंद यूनानी है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा, बी नंबर, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से किस समझौते का लक्ष्य हिंदू मुस्लिम मतभेदों को सुलझाना था? चलिए यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना, राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा। ग्यारह नंबर का देखिए जवाब हमारे बीच आ गया है, लखनऊ समझौता, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। अगला प्रश्न बताइए, इनमें से कौन सा विषय संघ सूची में शामिल है? चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, बंदरगाह, भूमि, कृषि और शराब। तो यहाँ पर देखिए अगर संघ सूची की बात हो रही है जहाँ पर केवल केंद्र कानून बना सकती है, तो ये आपका बंदरगाह है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। वर्ष 1975 में आपात स्थिति के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? चलिए यहाँ पर देखिए कमेंट करना है। अठा उन्नीस सौ पचहत्तर में आपात स्थिति के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? हाँ बिल्कुल सही है। देखिए 21 महीने के लिए आपका राष्ट्रीय भारत आए आपातकाल लगाया गया था, फखरुद्दीन अली अहमद बताया जा रहा है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा, बी नंबर होगा, बिल्कुल सही जवाब है। जिनका भी बी नंबर आ रहा है बिल्कुल सही जवाब है। ए नहीं होगा, यहाँ पर बी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखिए बताना है, भारत में निम्नलिखित में से किस एक को छोड़कर बाकी सभी सरकारी राजस्व के स्रोत हैं। मतलब यहाँ पर आपको बताना किसी एक को छोड़कर बाकी सभी के सभी सभी क्या है, सरकारी राजस्व के स्रोत हैं। कृषि आयकर, एंटी डंपिंग ड्यूटी लिखा हुआ है, दस्तूरी कर लिखा हुआ है, टोल कर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर जो आपका एंटी डंपिंग ड्यूटी है ना, यही नहीं है, बाकी सब है। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए पूछा गया, बहुत बार हमने एग्जाम में कराया, महानदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? महानदी के तट पर कौन सा स्थित है बताइए।
महानदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है कटक, है ना, बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कठोर कोयले का सबसे अधिक गुणवत्ता वाला कौन सा कोयला है? देखिए ये भी प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। जब भी हम कोयले की बात करेंगे और अधिक गुणवत्ता वाले कोयले की बात करेंगे तो आपका एंथ्रेसाइट है, याद रखिए कई बार एग्जाम में पूछा गया। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए बताना है बल आघूर्ण की दिशा क्या है? बल आघूर्ण की दिशा क्या है, कमेंट करिए। हाँ बिल्कुल सही है, यहाँ पर आपका होगा ए, आपका लागू बल की दिशा के लंबवत, लागू बल की दिशा के लंबवत, ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल सही आंसर आपका होगा। अगला प्रश्न बताइए, देखिए कांस यानी कांसा का जो मिश्र धातु है किससे मिलकर बना होता है, है ना, कांसा किससे मिलकर बना होता है बताइए। अठारह नंबर का यहाँ पर जवाब आ गया, कह रहे हैं तांबा और टिन, बिल्कुल सही है। देखो तांबा और जस्ता इससे मिलकर पीतल बनता है, है ना। तांबा जिंक को जस्ता कहते हैं हिंदी में, तो तांबा और जब जस्ता की बात होती है तो पीतल होता है, सही कह रहे हैं ना। तांबा और जब जस्ता मिलकर बनता है, जिंक यानी जस्ता होता है तो पीतल बनता है, इसलिए बी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, है ना। मानव शरीर में, हाँ पिताजी से ट्रिक याद रख सकते हैं, है ना, ऐसे याद रख सकते हैं पिताजी, ये तांबा हो गया, जस्ता हो गया, पीतल हो गया। मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है यहाँ पर बताइए। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यहाँ पर लीवर होगा, ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। त्वचा की सबसे बाहरी परत क्या होती है, पूछा गया ये भी प्रश्न एग्जाम में। त्वचा की जो बाहरी परत होती है वो क्या होती है, इपीडर्मिस होती है, पहला ही विकल्प है इपीडर्मिस ही होता है। अगला प्रश्न बताइए, सूचना प्रौद्योगिकी में एसोसिएटिव मेमोरी को क्या कहते हैं? इक्कीस नंबर में देखिए आपको जवाब देना है। सूचना प्रौद्योगिकी में एसोसिएटिव मेमोरी क्या कहते हैं, तो याद रखिएगा उसे कंटेंट एड्रेसेबल मेमोरी कहते हैं। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी नंबर राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा। अगला प्रश्न है, ओजोन की जो परत है वायुमंडल की किस परत में होती है? ओजोन की परत वायुमंडल की किस परत में होती है? ये होती है समताप मंडल में। समताप मंडल यहाँ पर कौन सा है? इस समताप मंडल क्या होता है? स्ट्रेटोस्फीयर होता है ना, ऑप्शन नंबर सी होगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। अगला प्रश्न बताइए, नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है?
हाँ, 12 जुलाई 2022 को उत्तराखंड, है ना, बिल्कुल सही बात है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? उत्तराखंड होगा। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून, उत्तर प्रदेश नहीं उत्तराखंड है आपका, उत्तराखंड है आपका उत्तराखंड। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य सरकार के द्वारा स्वनिर्भर नारी योजना की शुरुआत की गई है? किस राज्य सरकार के द्वारा स्वनिर्भर नारी योजना की शुरुआत की गई है? हाँ, यहाँ पर देखिए जवाब आ गया है। इस योजना का उद्देश्य यही है कि राज्य की आर्थिक रूप से वंचित महिलाओं को सशक्त बनाना है और ये शुरू की गई है आपका, हाँ बिल्कुल देखिए यहाँ पर राइट आंसर है आपका असम, बिल्कुल सही है असम। अगला प्रश्न बताइए, प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो निम्नलिखित में से किस एक को छोड़कर बाकी सबके समकालीन थे? बताइए किसको छोड़कर? तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी ये सब है, इल्तुतमिश नहीं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी होगा। 25 नंबर का जिनका भी जवाब सी आ रहा है ना, बिल्कुल सही आंसर आपका होगा। अगला प्रश्न बताइए, शांति निकेतन का निर्माण किसने किया था? शांति निकेतन का निर्माण किसने किया था? चलिए यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। अगला प्रश्न बताइए, 10वीं और 11वीं शताब्दी में भारत आने वाला यात्री अल बरूनी किस देश से था? 10वीं और 11वीं, है ना, ये किस किस देश से था? याद रखिएगा उज्बेकिस्तान। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। अगला प्रश्न है, वर्ष 1665 में पुरंदर की संधि का प्रत्यक्ष उद्देश्य क्या था? आपको बताना है यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। देखिए जब पुरंदर की संधि का प्रत्यक्ष उद्देश्य क्या था, आंसर आपका है शिवाजी और बीजापुर के सुल्तान के बीच विवाद के बीज बोना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? बी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 222 एक न्यायाधीश का एक उच्च न्यायालय से दूसरे में स्थानांतरण किससे संबंधित है? चलिए यहाँ पर देखिए 29 नंबर का कमेंट करना है, यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? हाँ यहाँ पर केंद्र सरकार, बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला प्रश्न बताइए, लोकसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के प्रतिनिधियों के लिए आरक्षित हैं? कितनी सीटें आरक्षित हैं बताइए।
तीस नंबर का यहाँ पर कह रहे हैं एक सौ इकतीस, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। पृथ्वी के केंद्र से चंद्रमा के केंद्र तक की दूरी को क्या कहा जाता है? पृथ्वी के केंद्र से चंद्रमा के केंद्र तक की दूरी को चंद्रमा की कक्षीय त्रिज्या कहा जाता है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी नंबर सही होगा। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से किस राज्य में मैंग्रोव वन का सबसे अधिक क्षेत्र है? किस राज्य में मैंग्रोव वन का सबसे अधिक क्षेत्र है? चलिए यहाँ पर देखिए जवाब आ गया है, है ना। बत्तीस नंबर का कमेंट करिए, यहाँ पर क्या होगा? बत्तीस कह रहे हैं पश्चिम बंगाल, बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी होगा। अगला प्रश्न बताइए, भौतिक मात्रा प्रेक, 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 प्रेरकत्व की इकाई क्या है? बताइए, प्रेरकत्व की इकाई बताइए। प्रेरक पढ़े है ना, प्रेरक, प्रेरकत्व की इकाई क्या है बताइए। तैतीस नंबर का जवाब कह रहे हैं हेनरी होता है, बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न बताइए, वर्षा मापने के यंत्र को क्या कहा जाता है? वर्षा जब होती है, बारिश होती है, उसके जो इंस्ट्रूमेंट होता है, मेजरमेंट होता है, जो मेजर किया जाता है इंस्ट्रूमेंट, उसका नाम क्या है, उसे क्या कहते हैं? हाँ, यहाँ पर देखिए जवाब बिल्कुल सही दिया गया, कह रहे हैं हाइड्रोमीटर, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष क्या है? देखिए भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई का अगर हम लेखा वर्ष की बात करेंगे तो बताइए यहाँ पे आंसर क्या होगा? फर्स्ट अप्रैल, इकतीस मार्च, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला प्रश्न बताइए। हाँ हाँ बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, हाल ही में चर्चा में रही बीबी माई स्टोरी पुस्तक के लेखक कौन है? बीबी माई स्टोरी पुस्तक के लेखक कौन है? <clears throat> काफी लोगों के अलग अलग आंसर आ रहे हैं। यहाँ पर आपका है आंसर ऑप्शन नंबर बी है, बेंजामिन नेतन्याहू करके, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी नंबर आपका राइट आंसर आपका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नहीं नहीं बाइडेन नहीं, आपका बी नंबर है। अगला प्रश्न बताइए, महिला आईपीएल का पहला संस्करण कब आयोजित किया जाएगा? महिला आईपीएल का पहला संस्करण कब आयोजित किया जाएगा बताइए। मार्च 2023, ऑप्शन नंबर बी होगा।
मार्च में, मार्च। चलिए आगे बढ़ते हैं। मार्च इसी महीने जो चल रहा है आपका। लौ स्तंभ कहाँ स्थित है बताइए, अड़तीस नंबर बताइए। लौ स्तंभ कहाँ पर स्थित है? कुतुब मीनार भवन समूह, है ना, ऑप्शन नंबर पहला ही सही है। अगला प्रश्न बताइए, कौन सी गुफाएं बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म और जैन धर्म के धार्मिक कला की सांस्कृतिक मिश्रण है? बताइए कौन सी यहाँ पर है? तो यहाँ पर एलोरा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी होगा। हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया। अगला प्रश्न बताइए, हवा महल किसने बनवाया था? हवा महल किसने बनवाया था? अब हवा महल तो आप देखे ही होंगे, जयपुर में जाके घूम सकते हैं, हवा महल देख सकते हैं, राजस्थान में है। महाराजा राजा आपके सवाई प्रताप सिंह ने बनवाया था, ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। अगला प्रश्न बताइए, हाल ही में हाल ही में किस नेता के लंदन स्थित घर को ब्लू प्लाक सम्मान मिला है? ब्लू प्लाक सम्मान मिला है लंदन स्थित घर को, तो यहाँ पे आंसर आपका होगा दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न बताइए, भारत में बजट व्यवस्था का जो आरंभ है किस वायसराय के काल में हुआ था? जो बजट व्यवस्था का प्रारंभ है किस वायसराय के काल में हुआ था? बयालीस का आंसर बताइए क्या होगा? हाँ बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब दिया गया, लॉर्ड कैनिंग बताया जा रहा है ना, बिल्कुल सही है, बिल्कुल राइट आंसर है। अगला प्रश्न बताइए, भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची किससे संबंधित है? सातवीं अनुसूची बताइए किससे संबंधित है? हाँ यहाँ पर कह रहे हैं संघ और राज्यों के बीच शक्ति का वितरण, तैतालीस नंबर का बी नंबर बताया जा रहा है, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला प्रश्न बताइए, भारतीय संविधान का अनुच्छेद, अब देखिए इकतालीस हमने पढ़ लिया तो आपके दिमाग में आ गया होगा, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत आयरलैंड देश से लिए गए हैं। अनुच्छेद की बात करेंगे तो आपका छत्तीस से इक्यावन है। अगर हम भाग की बात करेंगे, भाग नंबर कौन सा है? भाग नंबर चार है आपका, ठीक है ना। अब आपको लग ही गया होगा किसकी बात हो रही है, बस हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसे प्रश्न एग्जाम में आएंगे तो आप आसानी से कर सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय शैल नहीं है? यहाँ पर बताइए, आग्नेय शैल इनमें से कौन सा नहीं है? डोलोमाइट, ग्रेनाइट, बेसाल्ट और गैब्रो ऑप्शन दिए गए हैं और आपको बताना है इनमें आग्नेय शैल कौन सा नहीं है, तो यहाँ पर डोलोमाइट नहीं होगा, बाकी ग्रेनाइट, गैब्रो और बेसाल्ट ये आपके आग्नेय शैल होते हैं। हाँ बिल्कुल सही बात है। अगला प्रश्न बताइए, महानदी के तट पर स्थित कौन सा शहर है? अभी इस टाइप के क्वेश्चन करवाया था, है ना, महानदी वाला आ गया, कटक आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न बताइए, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में पुरुष महिला का अनुपात क्या है? है ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना है, 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा 912 1000 में। अगला प्रश्न है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में साक्षरता दर 2001 में 2011 तक, यानी 1 से लेकर 11 तक में कितनी वृद्धि हुई, कितना परसेंट की वृद्धि हुई? तो ये डाटा याद रखिएगा, 11.45%, साढ़े ग्यारह परसेंट लगभग मान सकते हैं, है ना, 11.45% आपका ऑप्शन नंबर ए नंबर यहाँ पे बिल्कुल सही है। 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग बताना निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले की जनसंख्या सबसे अधिक थी, है ना, किस जिले की सबसे अधिक थी? तो यहाँ पे आंसर आपका हो जाएगा प्रयागराज।
हाँ, जिनका भी प्रयागराज आ रहा है ना, बिल्कुल सही है। एक और प्रश्न देखिए, जनगणना सही है। लिखा हुआ है भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश से निम्नलिखित में से कौन शहर मिलियन शहर नहीं है? देखिए अगर हम मिलियन शहर की बात करेंगे है ना, तो यहाँ पर आपका आगरा भी है, प्रयागराज भी है, मेरठ भी है, मुरादाबाद नहीं होगा, है ना। यहाँ पर 50 नंबर के यहाँ पे डी नंबर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। यहाँ पर डी नंबर बिल्कुल सही आंसर आपका है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर डेली सीरीज आपकी चल रही है सुबह 11 बजे जीके जीएस की, है ना। यहाँ पर टॉप 50 प्रश्नों की सीरीज चलाई जा रही है और डेली आप जब क्लास देखेंगे तो कहीं ना कहीं काफ़ी कुछ सीखने को आपको सभी को वंदे मातरम।